Good good morning children आज मैं आपको रीडिंग कराऊँगी चैप्टर जो पिछला चैप्टर था आपका चैप्टर ट्वेल्व The Earth इसका आपका पेज नंबर फोर्टी नाइन की जो रीडिंग थी वो आपको मैंने पार्ट वन में कराई थी। आज पार्ट सेकंड आपका आएगा जिसमें रीडिंग पेज नंबर फिफ्टी फिफ्टी की कराऊँगी आपको, ठीक है? तो <clears throat> अब देखिए, हमारा जो अर्थ होती है पृथ्वी, उस पर कई सारी चीज़ें होती है, जैसे desert river lake island waterfall sea ठीक है तो आप देखिए मतलब डेजर्ट मीन्स होता है रेगिस्तान। रेगिस्तान क्या चीज़? Desert is a D E S E R T desert is I S is a L A R G E large A R E A area O F of T H E the L A N D land C O B R E D covered B by Y S A N D sand. अब सैंड मीन्स क्या होती है? मिट्टी। और डेजर्ट मीन्स क्या होता है? रेगिस्तान। रेगिस्तान एक ऐसी जगह है जो सिर्फ़ मिट्टी से ही घिरी हुई है। ये देखिए, इसका पूरा एरिया किससे घिरा हुआ है? मिट्टी से। और ये बहुत बड़ी जगह है जिसको हम लोग बोलते हैं रेगिस्तान। तो रेगिस्तान यही है जहाँ पे मिट्टी मिट्टी नज़र आती है। आप देखिए river. A river is water flowing along the land. और <clears throat> और नदी एक ऐसी जगह है जो सिर्फ़ क्या है? हाँ तो देखो रिवर क्या है? A river is water flowing along the land. जो नदी होती है वो हमारे ज़मीन के बीच में बहती है। इधर भी ज़मीन, इधर भी ज़मीन, और बीच में क्या बह रहा है हमारा पानी। तो इसको हम क्या कहेंगे? नदी। रिवर मीन्स नदी। अब L A K E lake. Lake is a large area of L A K E lake. I S is a L A R G E large A R E A area O F of W A T E R waters S U double R O O U N D E D surrounded B by by the L A N D land. तो सराउंडेड मीन्स होता है चारों तरफ़, उसके चारों तरफ़। Lake is a large area of water, मतलब जो झील होती है वो एक बहुत बड़ी जगह होती है पानी से भरी हुई, पानी की, पानी से भरी हुई, चारों तरफ़ पानी बाय द लैंड मतलब और पृथ्वी के <clears throat> धरती के बीच में, ये धरती ये धरती। लेकिन नदी क्या होती है? इससे छोटी होती है। किससे? लेक से। सेम। तो झील क्या है कि एक बहुत बड़े एरिया में पानी भरा होता है जिसके चारों तरफ़ ज़मीन होती है, बीच में काफ़ी ऐसे एक पॉन्ड होता है, अपन अपन लोग अपने आप पॉन्ड देखते तालाब, वो कैसा होता है? बीचों बीच में पानी भरा होता है। लेकिन झील क्या होती है? उससे भी बड़ा एरिया होता है जिसमें पानी भरा हुआ होता है। नदी क्या होती है कि एक पतली सी लाइन सी चल रही होती है ज़मीन के बीच में।
और इसमें पानी भरा हुआ होता है। पॉन्ड से भी, पॉन्ड होता है छोटा, ये होता है बहुत बड़ी लेक, ठीक है। अब <clears throat> island is I S L A N D island is a L A R G E large A A R E A area O F of T H E the L A N D land S U double R O U N D E D surrounded by <clears throat> W A T E R water. Island is the large area of the land surrounded by water. और आइलैंड एक ऐसी जगह है जिसके चारों तरफ पानी ही पानी होता है, बीच में एक हिल की तरह, पहाड़ी की तरह एक छोटी सी जगह दिख रही होगी। देखो आपको ये दिख रही है, तो इसको हम क्या बोलेंगे? आइलैंड, जो पानी से घिरी हुई जगह है और इस पर एक छोटा सा हिस्सा जमीन का जो दिख रहा है, ये क्या है हमारा आइलैंड। अब देखिए waterfall, W A T E R F A double L waterfall. Waterfall I S is A S T R E A M stream, W H I C H which F A double L S falls, W sorry F R O M from A H E I G H T height. But waterfall is a stream which waterfall is a stream which falls from the height. मतलब जो वाटरफॉल क्या होता है, इसकी एक धारा बह रही होती है पानी की। धारा किसको बोलते हैं? जो ऊंचाई से बहता हुआ पानी, जो ऊंचाई से पानी बह रहा है उसको। अब ये देखिए, ये यहाँ ऊंचा है और यहाँ से पानी गिर रहा है, तो इसको क्या बोलते हैं हम? स्ट्रीम, झर <clears throat> बहते हुए पानी। Stream which falls from the height, और ऊंची जगहों से जो गिरता हुआ पानी होता है उसको हम बोलते हैं वाटरफॉल। अब S E A C, C S E A C, sea means होता है समुद्र। I S is a L A R G E large A R E A area O F of S A L T Y salty W A T E R water. Sea is a large area of salty water. मतलब जो हमारा जो समुद्र होता है वो नमकीन पानी का एक बहुत बड़ा एरिया होता है, जगह होती है जिसमें जिसका पानी बिल्कुल नमकीन होगा, खारा। हमारी पृथ्वी क्या है? पृथ्वी जो है वो कम जगह में और सबसे ज़्यादा क्या है? पानी। लेकिन पानी क्यों ज़्यादा, अब हम लोग कहते हैं अरे पानी बचाओ, पानी बचाओ, पानी कम है। वो पानी इसलिए कहते हैं पीने योग्य पानी बहुत कम है और जिसका हमें यूज यूजलेस पानी बहुत ज़्यादा है। अब ये नमकीन पानी है समुद्र का जिसका हम हम कोई यूज नहीं कर सकते। अगर हम नहाएंगे तो हमारी बॉडी कैसी, बॉडी के लिए नुकसानदायक होगा ये पानी, बहुत ज़्यादा नमकीन होता है। जो नमक बनता है हमारे घर में आता है वो समुद्र से ही निकल के आता है। और ये क्या होता है, इसके दूर दूर तक आपको कहीं ज़मीन नज़र नहीं आएगी, सिर्फ पानी ही पानी नज़र आता है। तो ये होता है समुद्र। ये सारी चीज़ें पानी से ही रिलेटेड है देखिए, लेकिन सबकी एक अलग अलग जगह हो, अलग अलग एरिया, अलग अलग जगह और अलग अलग एरिया को अलग अलग नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये आज मैंने आपको पढ़ाया चैप्टर ट्वेल्व अर्थ और फिफ्टी पेज नंबर पार्ट टू में। अब कल मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको कराऊंगी एक्सरसाइज इसकी, ठीक है, जो आपको कंप्लीट करनी है और आपको लर्न करनी है। लेकिन आज आप पेज नंबर फिफ्टी की रीडिंग करेंगे एक दो से तीन बार, चार बार, जिससे आपको ये रीडिंग करना आ जाए। Thank you, have a nice day.